नमस्कार दोस्तों आप सरे का स्वागत है मेरे चनल पर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 13 से 16 अगस्त तक के लिए दैनिक राशिफल आईए शुरू करते हैं और देखते हैं आपका आने वाला दिन कैसा रहेगा नवी राशी लेते हैं सजिटेरियस यानि धनुराशी 13 अगस्त के दिन काफी उर्जावान रहेंगे बहुत ज्यादा शक्त अपने अंदर महसूस करेंगे बड़ा पैशन बड़ा जोश आपको फिल होगा इस दिन काफी सारे नए विचार आपके मन में आएंगे नए ख़याल अमन में आएंगे कुछ पुरानी गलतियों के संबंध में भी आपके विचारों में परिवर्तान आएगा इस दिन आप अपनी बात साबित करने के लिए किसी को कुछ भी कह सकते हैं इसलिए अपने वाणी पर अगर नियंतर रखेंगे तो अच्छा रहेगा, कोशिश करें कि इस दिन आप दिखावा ना करें जो कि आप काफी ज्यादा करेंगे, कोशिश करें कि इस दिन को आप थोड़ा सा समेटें, सहेजें और समहा लें, इस दिन आपका पैशन, आपका ज द्धन को लेकर कुछ नया करना चाहेंगे, हो सकता है धन का नया सुरोत खोजना चाहें, हो सकता है धन के इन्वेश्टमेंट के बारे में आप कुछ प्लैनिंग करना चाहें, इस दिन आपके द्वारा की गए प्रयास जो धन के संबंद में हैं, सफलता जरूर दिलाएंगे, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि दूसरों के बहकावे में आप ना आने पावें अगर कोई व्यक्ति आपको कुछ बताता है, किसी मामले पर इंफिलेंस करता है तो विबेक से काम लें, उस व्यक्ति की बातों में ना आ जाएं पंदरा अगस्त का दिन आपके लिए बड़ा बढ़िया रहेगा, इश्वर की कृपा अनुकमपा आपके उपर बनी रहेगी एक प्रकार से इस पूरे दिन आप उनकी छत्रचाया में होंगे लेकिन साथ ही साथ इस बात का ध्यान रखियेगा कि आप एक अच्छे इंसान बने रहे क्योंकि जब इश्वर की छत्रचाया आप पराती है तो वे आपसे ये अप इच्छा नहीं करते कि आप किसी का बुरा करेंगे किसी का अपमान इस दिन ना करें किसी का लाब उठाने की कोशिश ना करें इस बात का प्रयास भी ना करें कि आप अपने फाइदे के लिए किसी को यूज करेंगे जितना ज़्यादा आपका बेहार पजिटिव रहेगा उतना ही आपके लिए फाइदे मन रहेगा इस दिन प्रेम समंदों और वैवाहिक जीवन के लिए बढ़ा ही बढ़िया दिन रहेगा फर से हो सकता है आपको ऐसा लगे कि जीवन में अभी तक आपने जो कुछ भी हासल किया है वो अपने दम पे किया है इसमें इस वर का ना सहयोग है ना कोई हाथ है न उनकी प्रेरड़ा है लेकिन आपका सोचना गलत है सब कुछ इश्वर की प्रेरड़ा से होता है और आज भी इश्वर आपको कुछ रास्ते दिखाना चाहते हैं कुछ हिंट देना चाहते हैं लेकिन अगर आप अपने आपको उनकी और से पीट किये बैठे रहेंगे तो आप उनके hints को कैसे ले पाएंगे इसलिए उनसे नाराजगी मत दिखाएं इश्वर जो hints देते हैं उस hints को आप स्विकार करें accept करें और उनको use मिलाने का प्रयास करें कोशिश करें कि इस दिन आपका जो बयोहार है या आपका जो mood है यह mood दूसरे लोगों को कम से कम पता चले इस दिन आप एक छोटे मोटे mood swing को face कर सकते हैं जब दिन के कुछ हिस्सों में आपका mood एक तरह होगा दूसरे हिस्सों में अलग तरह होगा लेकिन अगर आप अपने mood swing पर द करिश्टी कृनट से देखा जाए तो तेरा तारिक थोड़ा सा नाजुक है क्योंकि इस दिन आप अपने जीवन साती से जगण सकते हैं बाकी के 30 दिन बढ़ियां रहेंगे व्यापारिक दरिश्टी कृनट से 13 अगस्त सब से बढ़ियां है जब आप व्यापार बड़े अ सब्सक्राइब करना मत भूलेगा धन्यवाद नमस्कार